विश्व में अनेग भाशाएं हैं और हर भाशा में आक्षिरों की संख्या अलग-अलग होती है मगर हर भाशा में नंबर सिर्फ दस ही होते हैं हर लिपी के अनुसार उनकी लिखावर बदलती है मगर उनका महत्व वही रहता है इन संख्याओं का महत्व बड़ा ही व्याबक होता है और हर संख्या का अपना एक विशिष्ट गुण और प्रभाव होता है नम्बरों के एनरजी फील्ड अलग-अलग होते हैं और नम्बरों के इनी एनरजी फील्ड के आपके और हमारे जीवन में पढ़ने वारे प्रभाव का अध्यन करने वाले साइन्स को निमरोलोजी कहते हैं। निमरोलोजी द्वारा किसे भी वैक्ति के जीवन पर नम्बरों के साकरात्मक और नकारात्मक प्रभाव को पता लगाकर उनके प्रभाव को साकरात्मक किया जा सकता है। किसे भी बड़े से बड़े नंबर का अपना एक मूल नंबर होता है। जैसे मान लिजिए आपको बारा का मूल नंबर जानना है तो दोनों नंबरों को उनके मान के अनुसार जोडने पर उनका मूल नंबर मालूम हो जाता है। यहाँ पर बारा का मूल नंबर एक जोड़ दो यानि तीन हुआ। इसी तरह बढ़े से बढ़े नंबर को जोड़ते हुए अंत में उनके मूल नंबर को जाना जा सकता है। ठीक इसी तरह हमारे नाम, देट और बर्थ का भी मूल नंबर होता है। हमारे फैक्टरी, घर के नाम का असर भी हमारे जीवन पर पढ़ता है। उनकी विशिष्ट उर्जा, हमारी सफलता और परेशानियों की एक मुख्य वजय बन जाती है। नुमरोलोजी साइन्स पर रिसर्च करने और इसका फार्दा अधिक सेधिक लोगों तक पहुँचाने के लिए 15 साल पहले एक रिसर्च इंस्टिूट की स्थापना की गई थी। जिसका नाम है पादफाइंडर आश्ट्रो वास्तू रिसर्च इंस्टिूट। इस रिसर्च इंस्टिूट की स्थापना आश्ट्रो वास्तू नुमरो विज्ञान में पीजडी की देगरे प्राप्ट दो नव यवकों डॉक्टर दिनेश ओजा और डॉक्टर भानुन जय धवर द्वारा की गई। इतने सालों के इस सफर में लाखों लोगों ने इस इंस्टिूट से लाव उठाया है। शुप कामना के असंख पत्र और अखबारों में इस रिसर्च इंस्टिूट की प्रसंसा में छपे हुए लेख इसके पुखता सबूत है। अगर आप भी अपनी दुकान, मकान के नाम को अपने जीवन पर पढ़ने वाले नकारात्मक प्रभाग को साकरात्मक करना चाहते हैं, तो हमें स्क्रीन पर दिये नंबर पर कॉल करें। आप हमारी वेबसाइट www.pathfindersastrovastu.com पर लोग उन कर सकते हैं। आप हमें इमेल कर सकते हैं pathfinder mumbai at the rate of yahoo.com पर यहां आपको बहुत साधरन उपायों द्वारा ही आपके नाम के दोशों को समाप्त कर, उनके सकारात्मक उर्जा को आप तक पहुचाने के सुझाव दिये जाते हैं। आखिर यही तो फाइदा है गहन research और 15 सालों के लंबे अनुभव का, इस institute में हर वेक्ति की समस्या को personal attention देकर दूर किया जाता है। हमारे पास numero astro vastu researches की एक बहुत बड़ी team है। सिर्फ 500 रुपे के मामूली शुल्क से आप अपने numerology सम्मंधी समयसा का समाधान पा सकते हैं। इस शुल्क में आपके किनी तीन सवालों का उत्तर दिया जाएगा। बिलकुल कम से कम सेवा शुल्क पर मानवता की सेवा करना ही बात finder का उद्देश है। हर number का अलग-अलग उच्चारण होता है। उनके उच्चारण की धनी से अलग-अलग उर्जा उनमें समाई रहती है। ग्रहों का और नमबरों का आपस में बड़ा गहरा रिष्टा होता है। नमबर कितने अधिक प्रभावकारी होते हैं। इसका पता आपको चलेगा इन घजनाओं की तितियों के मूल नमबर को जानकर। मुंबई में पानी से तबाही 26 जुलाई 2005 को। इंडिया में लास्ट रिकोर्डर सुनामी का कहर 26 जून 1941 को। गुजरात में घुकंप 26 जनवरी 2001। इन सारी घटनाओं में एक बात कॉमन है और वो है नमबर 26। और 26 का मूल नमबर है 2.6 यानि की 8 अब आभी सोचिए। अगर नमबरों का इतना नकारात्मक प्रभाव पूरे समाज पर प्रक्ति पर पढ़ रहा है तो फिर आपकी जाती जिन्दगी पर इसका दुष्परिणाम कितना पढ़ रहा होगा। आप भी अपने नाम के स्पेलिंग में मामूली सा सुधार करके इनका सकारात्मक प्रभाव अपने जीवन में ला सकते हैं। 24 गंटे आपके नाम की नकारात्मक उर्जा आपको चिड़चिड़ा, घुसैल और निराशावादी बना देती हैं। अगर आप काफी महनत कर रहे हैं पर सपलता नहीं मिल रही हैं, आप अपने लक्ष तक पहुंचते-पहुंचते रह जा रहे हैं, आप पढ़ाई तो काफी मन लगा कर कर रहे हैं। अपने परेशानियों को मामूली से सेवा शुल्क दे कर दूर कीजिए। अब नमरों की भूल भूलईया में भटक कर और नुकसान उठाने की जरूरत नहीं है। बस हो गया काम। बेहद आसान और बेहद असर्दार। बात फाइंडर एस्ट्रो वास्तु रिसर्च इंसिचूट का 15 सालों का अनुभब और लगातार किये जा रहे हैं रिसर्च आपके निमरोलोजी सम्मंदित किसी भी परेशानी का समधान बताने में सक्षम है। नमरों की नकारात्मक उर्जा से होने वारी परेशानी से आप छुटकारा पा सकते हैं। बस एक कॉल करके इफ बट छोड़िये और हमें फोन कीजिए। इस इफ एन बट ने आपका काफी नुसार किया है। आप अपने बच्चे का नाम, अपने डेस्टिनि नंबर के अनुसार रखिए। आपके भाग्यांग के अनुसार आपके बच्चे का नाम होने से पेरेंण्स और बच्चों के बीच का संबंध हमेशा मधुर रहता है। एक मामूरी से शुल्ग से आप अपने नियुमरालोजी सम्मंधी किसी भी समस्या का समाधान पा सकते हैं। आपको और आपके परिवार को खुश देखकर हमें बेहत खुशी होगा। विद्या प्राप्ती के लिए कठिन परिश्रम करना अतियावशक है। पर कुछ लोग तो बहुत परिश्रम करते हैं। फिर भी पढ़ाई में उन्हें कोई लाम नहीं मिलता है। आप दिन रात किताबों में डूबे रहते हैं। पर फिर भी result अवरिट से आगे नहीं बढ़ता है। इसका मुख्य कारण है एकागरता। अगर आप दिन रात किताबों में घुसे रहते हैं। पर आपका ध्यान कहीं और है, तो इस परिशम का आपको कोई भी फाइदा नहीं मिलने वाला है। कमा तो तब होता है, जब लोग आपको कहते हैं कि बेटा ध्यान से पड़ो, एकाग्रा होकर पड़ो, पर कोई ये नहीं बताता है कि आखिर एकाग्रा हुआ कैसे जाता है। आप भी इन सब बातों को सुनसूर कर अब तक तो उपी गए होंगे। पर क्या कारण जानने से परिशानी दूर हो जाती है। बिलकुल नहीं। अच्छा विद्यारती बनने के लिए बुद्धी, ज्ञान, विवेक, एकाग्रता इनहीं चीजों का आपके जीवन में बहतर सामन जस्ते लाने के लिए पाथफाइंडस आश्ट्रो वास्तु रिसर्च इंस्टिट्यूट आपके लिए लेकर आएं सरस्वती यंत्र। अत्यांत, फलदाय, खोच है ये। प्रान प्रतिष्ठित किया गया है, जिससे विद्यार्थी का मन शांत रहता है और उसकी एकाग्रता बढ़ती है। साथी साथ मन को और अधिक एकाग्र बनाने के लिए इसमें मन के कारक ग्रह चंद्रमा का रत्न लगाया गया है। मन को हमेशा सही रास्ते पर रखने और एकाग्रता देने वाले ग्रह गुरु का रत्न पुखराज जड़ा गया है। बुद्धि दाय ग्रह बुद्ध का रत्न पन्ना भी इसमें जड़ा है। इसे पाने के लिए फॉरन अपने स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉल कीजे और अपनी पढ़ाई पर आने वाले सारे बाधाओं को दूर भगाए। अच्छा रिजल्स लाने के लिए हम क्या कुछ नहीं करते हैं। कौन नहीं चाहता कि वो भी टॉपर बने हैं। इस बनना तो स्वाभावी की है। बढ़ाई बिल्कुल योग की तरह है। जरा सा ध्यान भटका और उसे वापस कंट्रोल में लाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर ग्रहों की नकारत्मक उर्जा की वज़े से आपका मन स्थिर नहीं है, तो उसे कंट्रोल में लाना और भी मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल एक जिद्धी बच्चे की तरह। आप जितना उसे स्थिर करने की कोशिश करेंगे, वो उतना ही और चंचल होता जाएगा। ग्रहों के नकारत्मक उर्जा को दूर करने का एक मात्र उपाय है। इनके संबंदित रत्नों को धारन करना। इसलिए पाथ फाइनर्स आस्ट्रो वास्तु रीसर्च इंस्ट्यूट की टीम ने बहुत ही गहरा अध्यायन और रीसर्च करके आपके लिए बनाया है सरस्वती यंत्र। जो पढ़ाई और विद्या अर्जन से संबंदित है। ये सरस्वती यंत्र आकृति विज्ञान, रत्न विज्ञान, अध्यात्वान और मंत्र शक्ति से युक्त है। अगर आपके बेटे या बेटी का पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता है और पढ़ाई की जगा शर्तानियों में ध्यान लगता है तो या आप खुद किसी कमपेलटिव एक्जाम की तयारी कर रहे हैं और आपका ध्यान नहीं लग रहा हो तो आपके इसी परेशानी का सरल, क आपका लड़का बुद्धी मान तो है पर वो अपनी सारी बुद्धी पढ़ाई से बचने के बहानों में लगा रहा है उससे आप सरस्वति यंत्र धारन करवाएगे ये उसके अंदर पढ़ाई की रूची जगाएगा ताकि वो अपने दिमाग का सधु प्योग करे और आपका नाम भी रोशन करे अरे अब आप किस सोच में पढ़े हैं जल्दी से फोन उठाएए और सरस्वति यंत्र ओडर कीज आप हमारी वेबसाइट www.pathfindersenterprisesindia.com पर लोगाउन कर सकते हैं आप हमें इमेल कर सकते हैं pathfinders mumbai at the rate of yahoo.com पर Pathfinders Astro-Vasthu Research Institute 15 सालों से आपकी जीवन की उन सवालों का हल ढूने की कोशिश कर रहे हैं जिनका हल ढूनना काफी मुश्किल है अपने पुराने गरीमा में इतिहास को दुभारा दोहराते हुए इस बार विश्व की सबसे बड़ी जरूरत पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए आपको आपकी पढ़ाई का जादा लाब मिले इसलिए आपके लिए लेकर आए हैं सरस्वति यंत्र अगर आपकी घर परिवार या आस पडोस में किसी को भी पढ़ाई में कोई दिक्कत आ रही हो तो आप तुरान्थ सरस्वति यंत्र खरीद लीजे और उसे उपहार में दे दीजे आपकी मेहनत का उचिर लाब दिलवाने के लिए लेकर आए हैं सरस्वति यंत्र कि एक नेक काम को अंजाम दीजे कहां भी गया है कि विद्यादान सबसे बड़ा दान होता है और विद्यार्जन में की गई साहता सबसे बड़ी साहता होती है तो मंगवाए सरस्वति यंत्र और शिक्षा के दीव जलाएए स्क्रीन पर दिएगे नंबर पर कॉल कीजिए और ग्यान का प्रकाश पहलाएए कितने सोच विचार के बाद हम अपने करियर का चुनाफ करते हैं फिर जी जान लगाकर हम मेहनत करते हैं पर मन चाहा रिजल्ट ना मिलने पर हमें सोच में पर जाते हैं कि कहीं हमारा चुनाफ कुछ गलत तो नहीं था एक बार किसी राजा ने एक कैदी को हथोड़ा देकर कमरे में बंद कर दिया और कहा कि अगर तुम इस दिवार को तोड़कर बाहर निकल जाओ तो तुम्हारी सदा माफ हो सकती है कैदी ने दिवार को जाच परक कर देखा कि एक जगा से दिवार कमजोर लगती है और वहीं हथोड़ा चलाने लगा पर शाम तक दिवार नहीं तूटी उसे लगा कि शायद उसने गलत जगा का चुनाफ किया है ऐसे ही कुछ महीनों तक उसने अलग लग जगा पर दिवार तोड़ने की कोशिश की अंत में ये मान कर बैठ गया कि ये दिवार उससे नहीं तूटेगी अगर वो महीनों तक एक ही जगा दिवार तोड़ने की कोशिश करता तो निश्चित ही दिवार तूट जाती है लेकिन अपने self confidence की कमी के कारण वो जिन्दगी भर कैदी बना रहा है अगर आप भी कोई ऐसी ही गलती दोरा रहे हैं तो उसका result भी कुछ ऐसा ही होगा बहतर परिणाम के लिए self confidence का होना बेहत जरूरी है और सवाल ये है कि self confidence बढ़ाया कैसे जाए self confidence को बढ़ाने के लिए आपके अंदर सकरात्म को उर्जा होनी चाहिए और ये उर्जा मिलती है अध्यात्म और ग्रहों से आपका self confidence बढ़ाने और रोजगार को निश्चित और लाबदाई बनाने तथा आपकी उन्नती को शिकर तक पहुचाने के लिए pathfinder astro vastu research institute लाए है smart career smart career को आध्धात में जोतिश विज्ञान और रत्न विज्ञान तीनों के आधार पर तयार किया गया है ग्रहों से आने वाली अध्रिश किरनों का कूप्रभाव आपके career रोजगार नौकरी पर पढ़ता है इसके कारण आप हमेशा खुद को अस्थिर महसूस करते हैं इसलिए 15 सालों से आश्ट्रो वास्तू और आध्धात में किक्षेत्र में रिसर्च करने वाला पाथफाइंडर आश्ट्रो वास्तू रिसर्च इंस्टिट्यूट ने आपके career को आगे बढ़ाने के लिए smart career की खोच की है smart career में आपकी मानसीख स्थिती या self confidence को बढ़ाने वाला और आपको focus रतने वाला ग्रह चंद्रमा का रतन मून्स्टोन जड़ा गया है सफलता और प्रसिधि दिलाने वाला ग्रह सूरज का रतन मानिक जड़ा गया है सिध्धी यंत्र को विशिष्ट महुर्त में दोडलव बंत्रद्वारा अभिमंत्रित किया गया है आकृति विज्ञान के आधार पर इस smart career को एक विशिष्ट तरह से बनाया गया है ताकि ये आपके career के लिए अधिक लाबदाई और शुभफलदाई बन जाए इतने हुपयोगी और career को स्थीरता देने वाले smart career का मुल्ले है सर्फ 999 रुपे स्क्रीन पर दिये नंबर पर कॉल कर smart career को मंगवाईए और अपने career को सही दिशा और गती दीजिए एक profession में साथ साथ शुरुआत करने वाले लोगों में से कुछ लोग अपने career की बुलंदी तक पहुँच जाते हैं और कुछ चंद कदम ही तैकर पाते हैं आपको famous बनाने में सूर्य ग्रय की भूमी का अत्यंत महत्तपूर्ण है जब तक सूर्य की सक्रात्मुक उर्जा से आप वंचित रहेंगे लाख कोशिशों के बाद भी परसिद्धी आपसे दूर भागती रहेगी अगर सूर्य आपके पक्ष में है और आप करम बिलकुल ना करें तब भी आपका टॉप पर पहुचना बहुत मुश्किल है आपके करम करने की इच्छा का संबन मन से चुड़ा है और मन को रूल करने वाला प्लैनेट है चंदर्मा इसलिए स्मार्ट करियर में चंदर्मा करतन मूनस्टोन और सूर्य करतन मानिक दोनों जड़े गए है आध्यात्मिक और मंत्रो विशेक द्वारा सिध होने से नाकरात्मक उर्जा का नाश हो जाता है ग्रहों का हमारे जीवन पर काफी गहरा परभाप पड़ता है चंदर्मा की वज़़े से समुंदर में चवार भटा आ जाता है शांत सा देखने वाला चंदर्मा समुंदर की लहरों को तस फील्ड से भी ज़्यादा उपर उठाने की शक्ती रखता है तो सोचिए इसकी नाकरात्मक उर्जा हमारे जीवन में कैसी हलचल मचाती होगी आज का आध्युनिक साइंस भी इसे मानने लगा है कि ग्रहों की उर्चा का हमारे जीवन पर कहरा परभाव पड़ता है जब आप स्मार्ट करियर को धारण करके अपने करियर को तेजी से बढ़ता हुआ देखते हैं तो आप खुद भाखुद समझ जाएंगे कि ग्रहों का हमारे जीवन पर कितना परभाव पड़ता है